नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल जियोतिस जीवन भाव में, हम आपकी इस चैनल के मात्यम से देनिक पंचांग से आउगत कराएंगे पंचांग का हर पूजा और मांगलिक कार्य में खास महत्व होता है, पुरातन काल सही पंचांग देखे बिना कोई सुबकार्य नहीं किया जाता था जो आज भी कायम है पंचांग के पांच अंग नक्सत्र तिथी योग करन ववार उत्ते हैं जिनका विस्टत विवरन वस्तुद है आज का पंचांग है 20 अप्रेल 24 अभी विक्रम समथ 2021 और सक समथ 1945 चल रहा है तिथी एक आदसी है जो साइंकाल 8 बज के 7 मिट तक रहेगी उसके उपरांद 12 लग जाएगी वार शुकरवार है, माज चेत्र है, इर्दू वसंत है और पक्स शुकलपक्स सुर्यतर प्रातकाल 5 बज के 56 मिट पर है और सुर्या साइंकाल 6 बज के 43 मिट पर है योग पुरती है जो 20 अपरेल के रात लिए एक बज के 42 मिट तक रहेगा उसके उपरांद 12 लग जाएगा करन वनीच है जो परातकाल 6 बज के 46 मिट तक रहेगा उसके उपरांद विष्टी जो की साइंकाल 8 बज के 4 मिट तक रहेगा उसके उपरांद 22 लग जाएगा अब जानते आशक, अपीजी, जोप्यों स्ब्सकारा दोफ्य वाला स्केजिवस्त मैं टाइजिवस्त मैं, हो साथ मिनित तक गुलिक कराता साथ बचके नो बचके आठ मिनित बेट है और चंद्र शीहारासी दिशास्वन पस्षिम में अब जानते हैं आज कब रखती हुआ आज कामदा एकादसी है हिंदू वर्स के टेले मां में पढ़ने वाली एकादसी को कामदा एकादसी के नाभी जाना जाता है इस दिन वी धिविधान के साथ भगवान विष्णू की पुजा की आती है कामदा एकादसी के दिन पुरत रखने से समस्त पापों से मुक्ति मिलती है विष्णू पुरान के अनुसार इस दिन पुरत रखने से हजार और वर्स की तपस्या के समान फलों की प्राप्ति होती है आप जानते हैं जनम दिये बालक बालिका के अफल 18 अप्रिल के प्रातर 27-27 मेट से 19 अप्रिल के प्रातर 10-27 मुड़ी के बच्चा जनम लेगा वह मघा नक्सत्र जनमा बक्चा है इनका जन्माचर मामी मूमे पाया चांदी है, मगा नक्सत्रों जटम देने वाले व्यक्ति बहुत ही महित्वकांशी होते हैं, ये जहां भी रहते हैं अपका दबदबा बना कर रखते हैं, इनके लिए स्वाबिवान सबसे बड़ा धन होता है और इनके हाथ के भी समझदा न और उसे दिल से निभाते हैं, दान दक्सिना देना इने पसंद होता है, मगा नक्सत्रों जटनन देने वाली मैलाएं सहासी और इस्परस्टवादी होती है, इनकी महित्वकांशा बहुत अधीक होती है, मगा नक्सत्रों को रखत संबंदी रोख एवं अच्ट्वा की सासं आपको हमारे प्रयास कैसा लागा? हमें कमेंट कर अवस्ति बता हैं, इससे हमें प्रोट चाहन मिलेगा, हमें आगे और भी अच्छा करने का एक वजिय मिलेगा.